ग्रीन हाइड्रोजन के छेत्र के लक्षी प्राप्ति के लिए मैं आज इस तिरंगे की साक्षी में नेश्टल हाइड्रोजन मिशन की गोशना कर रहा हूँ अमुर्टकाल में हमें भारत को ग्रीन हाइड्रोजन के प्रोड़क्शन और एक्सपोर्टर ग्लोबल हब बनाना अमरित काल की शुरुआर देश को ग्रीन हाइडरोजेन का ग्लोबल हब बनाने की दिशा में एक बड़ी उपलब्धी के साथ हुई है देश को बहली स्वदेशी हाइडरोजेन फ्यूल बस मिल गई है जिसमें इंडन के लिए पेट्रोल, डीजल या सीनजी की जगा केवल पानी का इस्तिमाल किया जाएगा और जिसमें धुई की जगा पानी ही निकलेगा इस हाइडरोजेन फ्यूल बस को पुणे में KPIT CSIR ने डेवलब किया है एक डीजल बस आम तोर पर एक साल में 100 टन कारवन डायोकसाइड का उचसर जन करती है जबकि हाइडरोजेन बस से जीरो एमिशन होता है अक्षे उर्जा और जलवायू परिवर्तन के लक्षों को पूरा करने और नए उद्यमियों और नौ जवानों के लिए रोजगार के स्रीजन में प्रदानमंतरी नरेंद्रमूति का हाइडरोजेन विशन देश के लिए वर्दान जाबिद हो रहा है क्रीन हाइडरोजेन के छेत्र के लक्षी प्राप्ति के लिए मैं आज इस तिरंगे की साक्षी में नेश्टल हाइडरोजन मिशन की गोशना कर रहा हूँ अमरुतकाल में हमें भारत को ग्रीन हाइडरोजन के प्रोडक्शन और एक्सपोर्ट का ग्लोबल हब बनाना अमरुतकाल की शुरुआर देश को ग्रीन हाइडरोजन का ग्लोबल हब बनाने की दिशा में एक बड़ियू प्लब्धी के साथ हुई है देश को गहली स्वदेशी हाइडरोजन फ्यूल बस मिल गई है जिसमें इंडन के लिए पेट्रोल, डीजल या सीएंजी की जगा केवल पानी का इस्तिमाल किया जाएगा और जिसमें धुई की जगा पानी ही निकलेगा इस हाइडरोजन फ्यूल बस को पुणे में KPIT CSIR ने डेवलब किया है एक डीजल बस आम तोर पर एक साल में 100 टन कारवन डायोकसाइड का उचसर जन करती है जबकि हाइडरोजन बस से जीरो एमिशन होता है अक्षे उर्जा और जलवायू परिवर्थन के लक्षों को पूरा करने और नए उद्यमियों और नौ जवानों के लिए रोजगार के स्रीजन में प्रदान मंत्री नरेंद्र मूती का हाइडरोजन विशन देश के लिए वरदान जाबिद हो रहा है